अब जरा ध्यान से इधर देखिए, मात्र दस रुपया वाला सिक्का लेकर जाइए और Bihar सरकार आपको बीटेक करवा देगी। बात हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं सुमित कुमार सिंह, वो कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बेंगलोर क्यों जा रहे हो, दिल्ली क्यों जा रहे हो, नोएडा क्यों जा रहे हो, Bihar में आओ, Bihar में मात्र दस रुपया लेकर सरकार आपको बीटेक करवा देगी। मात्र पांच रुपया वाला सिक्का दे देंगे तो मंत्री जी के हिसाब से आपको सरकार पॉलिटेक्निक करवा देगी। अब जब सुमित कुमार सिंह का बयान सामने आया तब इसके बाद लोगों ने कहा कि मंत्री जी ने तो बैठे बैठे स्कैम कर दिया, एक बड़ा गेम खेल दिया जनता के साथ। अब मंत्री जी ने गेम कैसे खेला, तो Bihar के प्राइवेट कॉलेज को छोड़ दीजिए, सरकारी कॉलेज में बीटेक करने का मतलब कि इंजीनियरिंग करने का जो पूरा का पूरा कोर्स का पैसा खर्चा होगा वो लगभग पचास हजार रुपया है। लेकिन पचास हजार रुपया को सुमित कुमार सिंह ने कर दिया दस रुपया। और इसी पर आगे बातचीत करेंगे कि कैसे आम जनता को एक चीज दिखाकर मंत्री जी ने खड़े खड़े ठग दिया। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। अब सबसे पहले आप इस बात को समझिए कि आप किसी कॉलेज में जाकर एडमिशन लेते हैं तो कॉलेज वाला आपको क्या कहता है, वो कहता है प्राइवेट कॉलेज वाला कि दस हजार रुपया हम लेंगे रजिस्ट्रेशन फीस का। अब इसके बाद क्या होगा, तो हम पांच हजार रुपया लेंगे हर सेमेस्टर में री एडमिशन फीस का। अब इसके बाद वह कहता है कि बीस हजार रुपया हम लेंगे हर सेमेस्टर का फीस। हम आपको एक उदाहरण दे रहे हैं। अब टोटल मिलाकर कितना हुआ, टोटल मिलाकर हो गया बीस दस तीस पांच पैंतीस, मतलब कि आपका खर्चा हो गया एक सेमेस्टर में पैंतीस हजार रुपया। छह महीने का फीस टोटल पड़ गया पैंतीस हजार। लेकिन कॉलेज यूनिवर्सिटी वाला कहेगा कि हम तो लेते हैं बीस हजार रुपया फीस मात्र। अब मंत्री जी ने ऐसे ही जनता को ठग दिया। अब Bihar सरकार का नियम कहता है कि अगर आप पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेंगे, अगर आप इंजीनियरिंग में एडमिशन लेंगे तो आपसे पांच रुपया और दस रुपया फीस के तौर पर लिया जाएगा। लेकिन रजिस्ट्रेशन फीस, एग्जाम फीस, इसके बाद और भी कई तमाम प्रकार के फीसों को जोड़कर जो चार साल का बीटेक का कोर्स है, इंजीनियरिंग का कोर्स, उसका पैसा हो जाता है पचास हजार रुपया के करीब। मतलब कि आप पचास हजार रुपया देंगे तब आपको बीटेक मिल पाएगा, वह भी Bihar के सरकारी कॉलेज में, प्राइवेट का तो छोड़ दीजिए। अब सबसे महत्वपूर्ण मुद्दे पर आइए, सरकारी कॉलेज कितना है और सरकारी कॉलेज में Bihar के अंदर कितना सीट है।
मतलब कि अगर वाकई में सुमित कुमार सिंह या इनकी सरकार की मंशा होती कि छात्रों को वाकई में हम नोएडा नहीं जाने देंगे, हम बेंगलोर बीटेक करने नहीं जाने देंगे, तो वो हर जिले में कम से कम चार पांच इंजीनियरिंग कॉलेज तो बनवाते। हर जिले में हर कॉलेज में कम से कम 200, 300, 300 बीटेक का सीट तो रखते अपने सरकारी कॉलेजों में कि Bihar की जनसंख्या इतना ज्यादा है तो इस जनसंख्या के जो युवा हैं उनको Bihar का सरकारी कॉलेज मिले। लेकिन Bihar में सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज है उंगली पर गिनकर, छात्र है पढ़ने वाले लाखों में, और तब मंत्री जी आकर कहते हैं कि दस रुपया का सिक्का दीजिए हम आपको देंगे बीटेक का डिग्री, जो एक प्रकार से बोलने के लिए अच्छा है या कह लीजिए कि खड़े खड़े जनता को ठगने का, लुभाने का एक तरीका है। अब अगर पॉलिटेक्निक की बात की जाए तो मंत्री जी ने कहा कि पांच रुपया में पॉलिटेक्निक, अब पॉलिटेक्निक का पूरा का पूरा फी स्ट्रक्चर यहां पर है। आप इसमें देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि एडमिशन फीस पांच रुपया पर सेमेस्टर, ट्यूशन फीस फिर पांच रुपया पर मंथ, अब स्टूडेंट डेवलप डेवलपमेंट के नाम पर एक हजार रुपया लगेगा एक साल का। इसके बाद फिर लगेगा जो एक बार डिप्लोमा के लिए देना होगा दो सौ रुपया के आसपास, और इसी प्रकार से तमाम चीजों को जोड़कर वो हो जाता है चार हजार, पांच हजार। अब टोटल फीस उसका भी होता है आठ हजार, नौ हजार, मतलब कि पांच रुपया में सरकारी कॉलेज से भी Bihar के अंदर पॉलिटेक्निक नहीं हो रही। लेकिन लुभाने के लिए इस बात को बोलना बेहद आसान है। हमने आप तक पूरी बात पहुंचा दी, आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी आएगी, जो भी और अपडेट आएगा आप तक पहुंचाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात कि Bihar में कितना बीटेक कराने वाला सरकारी कॉलेज है, कितना पॉलिटेक्निक कराने वाला कॉलेज है सरकारी, इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।